Good afternoon student, my name is Ramandeep Kaur. ये लेक्चर आपका business ethics and CSR का। आज हम अपने इस लेक्चर में जो आपके सिलेबस में टॉपिक है difference between corporate social responsibility and corporate governance, ठीक है, वो करेंगे। ठीक है, तो जो कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, फर्स्ट पॉइंट है इसका। तो जो कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है वो क्या होती है कि एक एथिकली कंडक्ट करना फर्म ने अपनी जो भी वो डीलिंग कर रहे हैं ना, जो बाहर का वर्ल्ड है एक्सटर्नली है ना, उसके साथ जो डीलिंग कर रहे हैं उनके साथ एथिकली करनी है। ये होती है कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी कि हमने सोसाइटी की तरफ रिस्पॉन्सिबल रहना है। बट दूसरी साइड जो corporate governance होता है वो एक मैकेनिज्म की हायरार्की होती है, प्रिंसिपल्स की, प्रोसीजर्स की, जो गाइड करते हैं कि आपने जो अपने कॉरपोरेशन के ऑपरेशंस है वो उनको इंटरनली कैसे करना है। ठीक है, तो जो corporate governance है वो इंटरनली कॉरपोरेशन के साथ रिलेटेड होता है, बट जो कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो आउटसाइड एक्सटर्नली रिलेटेड होता है। ठीक है, तो जो corporate governance का कंसेप्ट है वो एडवांस्ड स्टेज पर है। अब जो वो स्टेज है वो एडवांस्ड स्टेज पर है, बट दूसरी साइड जो कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो एडवांस्ड स्टेज पर नहीं है, वो corporate governance से बहुत ही दूर है, दूर दूर तक उसका कोई रिलेशन नहीं है corporate governance के साथ। ठीक है, तो corporate governance जो है वो इनकरेज करती है एफिशिएंट यूज़ रिसोर्सेज जो है, एफिशिएंट रिसोर्सेज जो है हमारे पास, उनको एफिशिएंट तरीके से हमने कैसे यूज़ करना है, इस चीज़ को इनकरेज करती है। बट जो social responsibility, corporate social responsibility है वो किस चीज़ के साथ डील करती है कि हमने अपने शेयर होल्डर के साथ कैसे ट्रीट करना है, है ना, एथिकली ट्रीट करना है, सोशली रिस्पॉन्सिबल मैनर में उनके साथ ट्रीट करना है, राइट। तो ये था हमारा डिफरेंस। नेक्स्ट है पुअर गवर्नेंस कौन सा होता है, गुड गवर्नेंस कौन सा होता है। ठीक है, पुअर गवर्नेंस एम, एम किंजी ने डिफाइन किया है कि जिस कंपनी के जो मिनॉरिटी ऑफ आउटसाइड डायरेक्टर जो है वो कम है, मीन्स के जो आउटसाइड डायरेक्टर है वो कम है, मिनॉरिटी है उनकी, तो जो आउटसाइड डायरेक्टर्स हैं उनका जो फाइनेंशियल टाइज है दूसरी मैनेजमेंट के साथ, जो डायरेक्टर है उनके पास बहुत ही लिटिल अमाउंट है। ठीक है जी, डायरेक्टर जो है वो कंपनसेट सिर्फ उनको कैश के साथ कंपनसेट किया जाता है, कोई भी फॉर्मल डायरेक्टर वैल्यूएशन प्रोसेस नहीं होता। तो अगर कोई गवर्नमेंट इश्यूज आते हैं ना इन्वेस्टर की रिक्वेस्ट पर, तो वो अनरिस्पॉन्सिव होते हैं, वेरी अनरिस्पॉन्सिव होते हैं। ठीक है जी, तो ये था पुअर गवर्नेंस की, वो ऐसे होते हैं। ठीक है, तो जो गुड गवर्नेंस है उनके पास कंपनी के, एम किंजी के अकॉर्डिंग कंपनी के पास क्या गया होगा, मेजॉरिटी ऑफ आउटसाइड डायरेक्टर की, बहुत ज़्यादा आउटसाइड डायरेक्टर होंगे। आउटसाइड डायरेक्टर जो है वो ट्रूली इंडिपेंडेंट हो गए, वो किसी भी, किसी भी फाइनेंशियल मैनेजमेंट के साथ उनका कोई भी टाइप टाई अप नहीं होगा। डायरेक्टर जो है उनके पास एफिशिएंट स्टॉक होल्डिंग्स होगी, जैसे पुअर गवर्नेंस में उनके पास बहुत कम होता था, बट इसमें उनके पास ज़्यादा है। ठीक है, नेक्स्ट है provisions of the companies bill 2012 now companies act 2010, ठीक है। जो प्रोविजन कंपनीज बिल था वो पहले ट्वेल, अ, ट्वेन, अ, 2012 था, बट अब वो 2013 हो गया, जिसके, अ, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के रिगार्डिंग। तो जो कंपनी बिल है ट्वेल्व, अ, 2012 वो पास हुआ था लोकसभा में 18 दिसंबर 2012 को, और राज्यसभा में वो हुआ था 8 अगस्त 2013 को, ठीक है। तो इसमें कुछ अमेंडमेंट्स हुई थी, ठीक है, ये हम देख लेते हैं। According to section, uh, 135 of the companies act 2013, ठीक है, इसके अकॉर्डिंग क्या था कि जो कंपनी, जिस कंपनी की नेटवर्थ जो है वो 5 करोड़ है या उससे ज़्यादा है और उनकी टर्न एक, एक हज़ार करोड़ या उससे ज़्यादा है और नेट प्रॉफिट जो 5 करोड़ या उससे ज़्यादा है, ठीक है, पूरे फाइनेंशियल ईयर में, तो उनको एक कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी कमेटी जो है वो इस्टेब्लिश करनी पड़ेगी, कॉन्स्टिट्यूट करनी पड़ेगी, जिसमें 3 और या उससे ज़्यादा डायरेक्टर होंगे, ठीक है जी। उन, उनमें से एक जो डायरेक्टर है वो ए-, एक इंडिपेंडेंट डायरेक्टर होगा, ठीक है। तो जो बोर्ड है वो रिपोर्ट करेगी सारी जो, अ, CSR कमेटी है ना उसकी डिस्क्लोज करेगी, जो भी उसकी कॉम्पोजिशन है सारा डिस्क्लोज करेगी, ठीक है। Third is the C R, CSR committee होगी, वो क्या करेगी, वो फॉर्मुलेट करेगी और रेकमेंड करेगी बोर्ड को सी आर की वेरियस पॉलिसीज है ना जो उनको लेनी चाहिए कंपनी में, ठीक है, और मोनीटर करेगी C R, CSR की पॉलिसी ऑफ कंपनी जो उन्होंने टाइम टू टाइम उसको, अ, मोनीटर करती रहेगी, ठीक है। तो जो बोर्ड है, board of every company shall, हर एक कंपनी का बोर्ड जो है उसको, अ, अ, after taking into consideration the recommendation made by CSR approve the CR policy for the company, ठीक है। जब उन्होंने बोर्ड ने जब, अ, CSR कमेटी ने उनको रिकमेंडेशन दे दी, ठीक है, थी, तो उनको जो CSR की पॉलिसी है कंपनी के लिए उनको अप्रूव देना पड़ेगा और डिस्क्लोज करना पड़ेगा कंटेंट जो उस पॉलिसी का कंटेंट है अपनी रिपोर्ट में, ठीक है, और उसको कंपनी की वेबसाइट पर भी अपलोड करना होगा if any, ठीक है जी, अगर कोई वेबसाइट है तो वहाँ पर भी उनको अपलोड करना पड़ेगा और इंश्योर करेंगे कि जो भी एक्टिविटीज़ इंक्लूड है CSR पॉलिसी में कंपनी की वो अंडरटेक हो, वो कंपनी उस सारी पॉलिसीज़ को करे, ठीक है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ नाम के लिए आपने अपनी, अ, पॉलिसीज़ बना ली है, एक्टिविटीज़ इंक्लूड कर दी है लोगों को दिखाने के लिए, बट उसको एक्चुअल में परफॉर्म भी करें, ठीक है, ये चीज़ उनको बोर्ड को देखनी होगी, ठीक है। तो जो बोर्ड है हर एक, the board of every company shall make every effort to ensure that the company spend in every financial, ठीक है। तो हर एक बोर्ड मेंबर, हर एक बोर्ड जो कंपनी का बोर्ड है वो एफर्ट लगाए कि जो कंपनी की स्पेंड है उनको इंश्योर करे, ठीक है। हर एक फाइनेंशियल ईयर में at least 2% of the net, uh, average net profit के एटलीस्ट उनका जो एवरेज नेट प्रॉफिट उसका 2% जो है वो लगाए CSR पॉलिसीज में, ठीक है जी। If the company fails to spend much such amount, the board shall in its report specify the reason for that spending, for not spending the amount, ठीक है। अगर जो कंपनी है वो स्पेंड नहीं कर पाती वो अमाउंट, 2% वाला अमाउंट, ठीक है जी, तो जो बोर्ड है वो उनको अपनी रिपोर्ट में ये स्पेसिफाई करना पड़ेगा विद रीज़न कि उन्होंने ये अमाउंट क्यों नहीं स्पेंड किया। ठीक है, ये था हमारा CSR के साथ, सॉरी corporate governance के साथ रिलेटेड टॉपिक। ठीक है, नेक्स्ट लेक्चर में हम आपका नेक्स्ट लेक्चर कर, अ, जो टॉपिक होगा वो करेंगे। अगर आपको इस लेक्चर में, इस टॉपिक में कोई प्रॉब्लम होगी तो आपने मेरे से क्लियर करवा लेना है। Thank you class.